Manali के मॉल रोड में। टैक्सी नहीं मिल रहा टैक्सी। तो भाई Manali में आने का सबसे पहले अपन ने ये जैकेट खरीद लिया है।
दोस्तों, आज हम आपको लेके चलेंगे एक बजट फ्रेंडली ट्रिप पे Manali. इस ब्लॉग में हम शेयर करेंगे कैसे आप बस से Manali जा सकते हैं, वहाँ अफोर्डेबल हॉस्टल्स में स्टे कर सकते हैं, लोकल कैफ़े और फूड के मज़े ले सकते हैं और नियर बाय अट्रैक्शन एक्सप्लोर कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं हम आज का ये मज़ेदार सफ़र। हमने अपनी ये ट्रिप दिल्ली से Manali के लिए ओवरनाइट बस से शुरू की। बस टिकट सिर्फ आठ सौ रुपये का पर पर्सन पड़ा। ओवरनाइट जर्नी करने का एक फ़ायदा ये है कि सुबह आप Manali पहुंच जाते हैं और पूरा दिन एक्सप्लोर कर सकते हैं। बस जर्नी काफ़ी कंफर्टेबल थी और रास्ते में पहाड़ों का व्यू भी देखने को मिला।
तो दोस्तों हम आ गए हैं फिर से Manali के मॉल रोड में और अभी फ़िलहाल यहाँ पे उतनी ज़्यादा ठंडी नहीं है, बट ये शाम को ये ठंडी हो जाती है।
सुबह आठ बजे हम Manali पहुंच गए। हमने आने से पहले ही हॉस्टल 360 का डोरमेट्री बेड बुक कर लिया था, इसलिए अब हमें ओल्ड Manali जाना था। Manali से ओल्ड Manali के लिए आपको 200 से 250 रुपये में ऑटो बुक करके जाना पड़ेगा, या फिर आप 15 से 20 मिनट का पैदल भी जा सकते हैं, कोई ज़्यादा दिक्कत नहीं है। हॉस्टल 360 डोरमेट्री जो ओल्ड Manali में बजट ट्रैवलर के लिए परफेक्ट रहता है। डोरमेट्री में बेड हमें फोर हंड्रेड रुपीज़ पर नाइट पे पड़ी। हॉस्टल का इन्वायरमेंट काफ़ी फ्रेंडली था। यहाँ पे एक कैफ़े भी मिल जाता है और बगल में यहाँ पे रिवर भी जाती है, तो आप सुबह के टाइम पे यहाँ पे भी आप अच्छे से रिलैक्स कर सकते हैं। हमने यहाँ चेक इन किया, फ्रेश हुए और निकल पड़े ओल्ड Manali एक्सप्लोर करने के लिए। ओल्ड Manali बजट ट्रैवलर्स के लिए एक हेवन है। यहाँ काफ़ी सारे बजट फ्रेंडली कैफे और रेस्टोरेंट है। ब्रेकफास्ट करने के बाद में हमने ओल्ड Manali का नैरो लाइन एक्सप्लोर किया, लोकल शॉप्स एक्सप्लोर किया और शाम होते होते हम Manali पहुँच गए मॉल रोड घूमने के लिए। और वहीं पे हमने दूसरे दिन के लिए एक कैब बुक कर ली Rohtang Pass जाने के लिए। नेक्स्ट डे हमारा प्लान Rohtang Pass जाने का था और जो हमें कैब मिली थी वो थर्टी फाइव हंड्रेड रुपीज़ में मिली थी। सुबह पाँच बजे हमारा जर्नी स्टार्ट हो जाता है Rohtang Pass के लिए। Rohtang Pass का डिस्टेंस Manali से तकरीबन 50 किलोमीटर का है। रास्ते में स्नोफॉल और जो व्यू मिलता है वो काफ़ी मज़ेदार लाजवाब होता है। Rohtang Pass में आप स्कीइंग, स्नोबोर्डिंग और अदर एक्टिविटी इंजॉय कर सकते हैं। लगभग चार घंटे तक हम Rohtang Pass में रहे, बैठे, वहाँ पे घूमे फिरे, फिर हम वापस Manali आ गए। अगली सुबह हमने दो दिनों के लिए स्कूटी रेंट किया जो हमें five hundred rupees per day पे मिला था। हमने अपनी स्कूटी में दो लीटर पेट्रोल फिल करवा लिया जो हंड्रेड रुपीज़ के हिसाब से अगर देखें तो टू हंड्रेड रुपीज़ का पड़ा हमें। स्कूटी पे एक्सप्लोर करने का मज़ा ही अलग है क्योंकि आप अपनी स्पीड और कन्वीनियंस के हिसाब से ट्रैवल कर सकते हैं। पहले दिन हमने प्लान बनाया Sissu घूमने का, तो हम वहाँ से निकल पड़े Sissu के लिए। Manali से Sissu का डिस्टेंस तकरीबन 40 किलोमीटर का है। Sissu एक काफ़ी बढ़िया विलेज है जहाँ का आपको ग्रीन वैली और स्टनिंग वाटरफॉल दोनों ही काफ़ी लाजवाब देखने को मिलते हैं। वापस आते वक्त हमने Solang Valley घूमे, जहाँ पे आपको adventure activity जैसे पैराग्लाइडिंग, Solang Valley का व्यू और वेदर दोनों ही परफेक्ट है। आप यहाँ पे विंटर हो या समर हो, किसी भी सीजन में जा सकते हैं, दोनों सीजन के अकॉर्डिंग यहाँ की एक्टिविटी चेंज हो जाती है। Solang Valley के ऊपर मैंने एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप यहाँ पे देख लीजिएगा, काफ़ी मज़ेदार वीडियो वो भी है। दूसरे दिन हमने जोगनी वाटरफॉल एक्सप्लोर किया। जोगनी वाटरफॉल Manali से चार किलोमीटर की दूरी पे है। यहाँ पहुँचने के लिए थोड़ा सा ट्रैक करना पड़ता है। यहाँ का व्यू और इन्वायरमेंट काफ़ी पीसफुल है और रिफ्रेशिंग है। फिर हम जहाँ से निकल पड़े जाना वाटरफॉल के लिए, जो Manali से 30 किलोमीटर दूर है। जाना वाटरफॉल के पास एक ट्रेडिशनल हिमाचली ढाबा भी है, जो कि आपको हिमाचली एकदम लोकल फूड सर्व करते हैं, काफ़ी मज़ेदार होता है। और टू हंड्रेड रुपीज़ की पर थाली थी, हमने यहाँ पे दो थाली ऑर्डर करी, काफ़ी अच्छे से हमने यहाँ पे खाया पिया और उसके बाद हम वापस आ गए। दो दिन का एक्सप्लोरेशन कंप्लीट करने के बाद में हमने अपनी वापस दिल्ली के लिए बस बुक कर ली, जो कि हमें एट हंड्रेड रुपीज़ का पर पर्सन फिर मिला। टोटल ट्रिप का खर्चा हमें जो सो पाँच हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, लाइक सिक्स थाउजेंड पर पर्सन पड़ गया, जो एडवेंचर और एक्सपीरियंस के लिए काफ़ी अफोर्डेबल है। कुछ की पॉइंट्स इस तरीके के ट्रिप के लिए। बस की टिकट पहले ही बुक कर ले ताकि आपको आपका मन पसंदीदा सीट मिल सके, और डोरमेट्री का बेड पहले बुक कर ले ताकि आपको अच्छा से अच्छा प्राइस मिल सके। स्कूटी रेंट पे लेने के लिए आपको ड्राइविंग लाइसेंस और आधार कार्ड दोनों की ही ज़रूरत पड़ने वाली है। Rohtang Pass जाने का सोच रहे हैं तो कुछ गर्म कपड़े जरूर रख ले, जिसमें आपको मफलर हो गया, सॉक्स हो गया और आपका ग्लव्स हो गया। सबसे इंपॉर्टेंट, हर जगह इंटरनेट नहीं होता है तो आप अपने साथ में कैश ज़रूर कैरी करें। तो दोस्तों ये था हमारा budget friendly trip to Manali. अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें। अगले vlog में मिलते हैं एक नए डेस्टिनेशन के साथ में, तब तक के लिए safe journey, safe travel and Vande Mataram.